बात बनती है क्या, ऐसे एक ट्रेन में बिठा दिया, टिकेट वापिस लेके हैपी जरनी, सेहत का ख्याल रखना, खेती नहीं करना, दुनिया का सबसे बड़ा धंदा है ये क्योंकि हर जीव को भोजन चाहिए, इंसानों की छोड़ो, सारे कीडे, मकोरे, सब को चाहिए भोज और पढ़े लिखे लोग नहीं करते हैं, इसलिए किसान मर जाते हैं, चार-पांस दिन पहले एक बिल पोस्ट किया था फेस्बुक पर किसी ने, दो हजार किलो अनार होगाया किसान ने, शहर गया बेचने के लिए, और वापिस लेके कितना रुपया है पता है, तीन रुप जहर की पूरिया नहीं खरीद लेगा क्या, और हम जो पढ़े लिखे लोग हैं, जो बीच बीच में अंगरी जी घूसर दते हैं हिंदी में, जिन्होंने अमेरिका देखिया, गूगल गुरू के शिष्य हैं, मल्टी लिंग्वल है, मार्केटिंग में, MBA करा कोहीं का कुछ भी कुछ बेच देंगे, वो नौकरी करने में बिजी हैं, वो खेती नहीं करते, helping someone else having a business, we call ourselves settled, पैसे कोई और कमाता है न, नीन खाली मेरी खराब होती है, घर में लोग समझते हैं बेटे की नौकरी है, जपान में रहता है, एंगलेंड में रहता है, बैंगलोर में रहता है हां की न, वो कर लेते हैं, और खेती का नाम सुनते हैं, हमको लगता है, suicide है, pesticide है, गरीभी है, भुख में हजार तरह के, विशेशन आते हैं दिमाग में, तो खाना छोड़ दो न, खेती सच में टफ काम है, and for that matter, nothing is easy also in this world, in this life, stop eating then, नहीं होगा, खाना बंद कैसे कर सकते ह हैं, उगाना बंद कर दिया हमने, हमको लगता है, मौल से भोजन आ जाएगा जी, ये मौल ने तो अगले मौल में मिल या और्गनिक, है न, मुझे लगता है, ढूनने से और्गनिक नहीं मिलता है, प्याज के नम पर तरह तरह मचा रहे हैं, अन्सीजनल, अभी देखो, पता चलेगा एक प्याज उगाने में कितना लगता है, हम ऐसा नहीं करते, तीन बार खाते हैं, प्लास्टिक में बानते हैं, फैकते हैं उसको, ऐसे जेसे चांद पे चला गया, वो फर्मेंट होता है, मिथेन बंता है, उसे कैंसर फैलता है, हमको लगता है, मैं बहुत छोटा शहर है, बाकी मेट्रोज के कंपरिजन, आओ दिल वो, देली से कंपर करें, तो काफी छोटा है, पांच हजार टन एक दिन का निकल था, 1.6 million ton in a day in this country, आपको अगर बोल ले कि ये कच्रे का एक दिन थोड़ा कर लो, जिसको भगवान मान बेट हैं, वो टेकन सब्सक्रा नहीं कम होता, ये मुझे बेवकूफी जीसा काम लगता है, और सेग्रिगेट करो और उसी ट्रक में डालके मंदूर में जाके फिक देते हैं, आओ दिल वो सर, बंगलोर इंदा था नहीं निवो, मंदूर लिता हैं, विसा को देला, एक बाजो में गाउं है, से टमाटर घर में उगा सकते हैं, जो देली बोल ले थी, परमा कल्चर की बात हमने वह ही किया, पत्थरों पे बिना खुदाय किये उगा दिया, बिना बोर्विल डाले उगा दिया, जो भी करनाटक में उग सकता है सबजी और फल सारे आ रहे हैं, अच्छे से आ रहे हैं, अगर आपको खाना है तो उगाना पड़ेगा, आपको नहीं तो बच्चे को जरूर करना पड़ेगा, क्योंकि 2012 से गेहूं का उत्पादन पूरी दुनिया में कम होना शुरू हो गया, और वो बोलते हैं, no matter what, it's not going to come up, अब बढ़ने वाला नहीं है, जन संख्या रुकेग कि नहीं, कल को चावल कम हो जाएगा, I'm not here to depress you, लेकिन यथार्थ यही है, क्योंकि उगाना कोई नहीं चाता, खेती के बाड़ें बड़ी-बड़ी बाते लोग करते, किसानों को help करो, पैसे दे दो, ये, वो करो, सब कुछ, अरे वो पढ़ा लिखा नहीं है, वो शेहर जा